Hello everyone, welcome on my YouTube channel. यदि आप सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम integra essentia कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी की शेयर प्राइस छः रुपये अस्सी पैसा है और एक दिन में ऑलमोस्ट ये फ्लैट देखने को मिला। पिछले पाँच दिन में पॉइंट सेवन थ्री परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पिछले एक महीनों में सात परसेंट के रिटर्न, छः महीनों में इक्कीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, एक साल में ऑलमोस्ट दो सौ सत्तर परसेंट के रिटर्न, पाँच सालों में तीन सौ परसेंट के रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो तीन सौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। एक penny stock होने के साथ साथ इस stock ने काफ़ी अच्छा रिटर्न्स दिया है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसा कि यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है life essential foods product, clothing, textile, infrastructure material and service, construction, infrastructure development, energy में वर्क कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन 300 करोड़ का है। stock का लो एक रुपया, stock का ही नौ रुपये पैंतालीस पैसा। पी की बात करें छियालीस पॉइंट सात है, बुक वैल्यू एक रुपये पैंसठ पैसा, फेस वैल्यू एक रुपये की है, प्रमोटर होल्डिंग काफ़ी कम है बीस परसेंट की। और यहाँ पे बात करें डेप्ट की तो 28 करोड़ का डेप्ट है। बात करें यहाँ पर कंपनी के क्वार्टर क्वार्टर बेसिस रिजल्ट की तो कंटिन्यू काफ़ी लॉस होने के बाद अभी कंपनी का जो प्रॉफिट है वो धीरे धीरे यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप देख सकते हो दो करोड़, दो करोड़ ग्यारह लाख, वन पॉइंट एट सिक्स करोड़। इसी के साथ साथ ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो ईयर ऑन बेसिस काफ़ी लॉस होने के बाद कंपनी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट अर्न कर रही है, वन करोड़ और सेवन करोड़। यहाँ पे बात करें रिजर्व्स की तो काफ़ी टाइम से कंपनी के रिजर्व्स यहाँ पे नेगेटिव थे, अब कंपनी के जो रिजर्व्स है वो भी पॉजिटिव देखने को मिले तीस करोड़। और कंपनी ने काफ़ी अपना बोरोइंग्स भी कम किया है, अट्ठाईस करोड़ का भी बोरोइंग्स है, पर यह भी बोरोइंग्स काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ बात करें अदर प्रमोटर होल्डिंग्स की तो आप देख सकते हो बीस परसेंट के शेयर्स प्रमोटर्स के पास है। एफ आई एस ने भी ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छा स्टेक्स लिया हुआ है वन पॉइंट फाइव वन का। डी I S के पास वन परसेंट के स्टेक्स हैं, पब्लिक के पास सेवेंटी सिक्स परसेंट के स्टेक्स है। पब्लिक में आप देख सकते हो इन सभी इन्वेस्टर्स के पास यहाँ पे काफी अच्छा स्टेक्स इस कंपनी का है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसा कि आप देख सकते हो कंपनी के जो फंडामेंटल्स है उसमें अब कंपनी के धीरे-धीरे यहाँ पर प्रॉफिट बढ़ रहे हैं और बैलेंस शीट भी स्ट्रॉन्ग होते हुए देखने को मिली है। बट छोटे penny stocks में अगर आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ में ट्रेड करते हो या बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ बाई करते हो तो आपके लिए थोड़ा ये रिस्की हो सकता है, क्योंकि छोटे stocks में काफ़ी ज़्यादा पेशेंस आपको रखना होगा। अगर आप इतना पेशेंस रख सकते हो तो ही इस कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करें और इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात कर लें। Thank you दोस्तों।